हेलो गाइस, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का Soni kitchens में। I hope कि आप सभी मेरी वीडियोस को पसंद कर रहे हो। तो आप सभी के लिए Coconut Barfi एक वाइट कलर की मैं लेके आ चुका हूँ। आप सभी ने बोला था कमेंट करके कि वाइट कलर की होती है Coconut Barfi, तो कोकोनट लड्डू भी बना सकते हो, उससे Coconut Barfi बना सकते हो, तो जो मर्जी आप चाहो बना सकते हो। तो आप सभी के लिए recipe मैं लेके आ चुका हूँ। वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिए ताकि आपको आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मैं रोज़ ऐसे नई वीडियोज़ डालता रहता हूँ। चलिए शुरू करते हैं। तो Coconut Barfi बनाने के लिए सबसे पहले हमने लिया है कढ़ाई और उसमें डाला है मैंने तीन लीटर दूध। तो आप दूध का कम भी यूज़ कर सकते हो, ज़रूरी नहीं है, दूध आप दो लीटर भी ले सकते हो। और यहाँ पे मैंने डाला है एक किलो चीनी। तो चीनी स्टार्टिंग में मैं इसलिए डालता हूँ, कुछ लोगों ने पूछा था मुझसे कमेंट करके आप स्टार्टिंग में ही क्यों डाल लेते हो। तो यहाँ पर स्टार्टिंग में मैंने इसलिए डाला है ताकि जो दूध है हमारा वो उबलते हुए नीचे चिपके ना कढ़ाई में। कढ़ाई मैंने बड़ी वाली यूज़ की है, तो बड़ी कढ़ाई यूज़ करने का फ़ायदा ये है भट्टी पे हिलती नहीं है। मैंने छोटी भट्टी पे बना रहा हूँ आप सभी को दिखाने के लिए कम क्वांटिटी में। एक्चुअली मैं बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में बनाता हूँ, बहुत ज़्यादा कोकोनट का बनाता हूँ। तो यहाँ पे कम क्वांटिटी में बना रहा हूँ ताकि, और जो कढ़ाई का वेट है वो करीब फोर्टी के जी कढ़ाई का वेट है, तो कढ़ाई हिलेगी नहीं। तो हमारा जो दूध थोड़ा सा थिक हो जाए तो मैं इसमें इलायची का पाउडर मैंने डाला है और उसके बाद इसको और थिक करेंगे थोड़ा सा, तो थोड़ा सा और थिक करेंगे। और यहाँ पे देखिए इतना थिक हो जाए जो हमारा दूध है वो Rabri जैसी थोड़ा थोड़ा दिखने लग जाए, ज़्यादा पूरी थिक Rabri नहीं चाहिए हमें। तो यहाँ पे हम इसमें कोकोनट पाउडर, जो डेसिकेटेड कोकोनट पाउडर होता है ना मार्केट वाला, कोई भी पैकेट कोई भी ब्रांड आप यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे मैंने एक किलो का पैकेट इसमें डाल दिया है पूरा। एक किलो हम डालेंगे यहाँ पे तो हमारा जो Coconut Barfi है वो तीन किलो के करीब रेडी हो जाए, तीन किलो से ज़्यादा ही होगा रेडी। तो यहाँ पे मैंने इसको डाल दिया है, इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। तो ये देखिए जब मिक्स करने के बाद ये बिल्कुल सूखा सूखा सा लगने लग जाएगा। और उसके बाद इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद हम उसको ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे थोड़ी देर के लिए। थोड़ी देर मतलब आप जब जितना मर्जी छोड़ सकते हो, मैं आधा घंटा, एक घंटा, दो घंटे। तो यहाँ पे इसको मैंने आधे घंटे के लिए छोड़ दिया था। जब ये थोड़ा सा इसमें मैं डाल दूँगा घी। घी थोड़ा सा मॉइस्चर के लिए होता है, थोड़ा सा इसमें डालने के लिए घी से थोड़ा बढ़िया टेस्ट आता है। तो घी मैंने इसमें डाल दिया है, सौ डेढ़ सौ ग्राम मैंने डाला है इतने में। और इसके बाद जब ये ठंडा हो जाए तो इसको हम निकाल लेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक ट्रे लिया है, जो हमारी जो ट्रे होती है burfi वाली, तो उसमें मैंने लगाया है घी, तेल या कोई भी कुछ भी लगा सकते हो आप इसमें। तो ये हम इसलिए लगाते हैं ताकि इसके नीचे चिपके ना। तो मैंने इसको यूज़ किया है। अब अच्छे से इसको हम इसमें लगा देंगे और उसके बाद जो अपना Coconut Barfi है वो इसमें डालेंगे। आप इसका डायरेक्टली लड्डू भी बना सकते हो या फिर burfi भी बना सकते हो। तो मैं burfi बनाने वाला हूँ।
तो हमारा जो कोकोनट है अब इसको इकट्ठा करके सीधा हम अपने ट्रे में डालेंगे और उसको ट्रे में अच्छे से फैला देंगे। तो ये देखिए, अपने हाथों से बिल्कुल अच्छे से इसको फैला दें ताकि ये बिल्कुल दबा दबा के अच्छे से फैलाना, ताकि हर जगह से बिल्कुल बराबर हो ये। तो थिकनेस आप अपने हिसाब से रख सकते हो, जितना मोटा चाहिए या पतला चाहिए या कैसा भी चाहिए आपको, उस हिसाब से आप इसकी थिकनेस रख सकते हो। तो ये देखिए, मैंने यहाँ पे नॉर्मल मार्केट में जो मिलता है उस हिसाब से रेडी कर दिया है। तो वैसे मार्केट में बेचने के लिए होता है ये तो। तो यहाँ पे मैंने चांदी का वर्क जो मार्केट में लगाया जाता है ना, चांदी का वर्क, और यहाँ पे उसको लगा देता हूँ। तो मैं इसमें ज़्यादा नहीं लगाऊंगा, बस थोड़ा बहुत ही लगाऊंगा, बस ओनली चार पीस लगाने वाला हूँ, हर जगह पे नहीं लगाने वाला। तो ये देखिए, तो ये बिल्कुल बढ़िया से रेडी हो जाएगा। अब इसको रेडी होने के लिए करीब दो से तीन घंटे चाहिए। उसमें मैं ड्राई फ्रूट भी डाल दूंगा, कटे हुए पिस्ता बादाम है मेरे पास, तो उसको अच्छे से इसके ऊपर डाल देते हैं और उसको थोड़ा-थोड़ा हाथों से प्रेस कर देंगे ताकि ये अच्छे से इस पर चिपक जाए और इधर-उधर गिरे ना। तो अब इसको हम छोड़ देंगे दो तीन घंटे के लिए, जितने टाइम भी आप छोड़ना चाहते हो या ओवरनाइट भी इसको छोड़ सकते हो। और उसके बाद नेक्स्ट डे आप इसको कट कर सकते हो। तो यहाँ पे मैंने हाथों से प्रेस कर दिया है इसको। उसके बाद नेक्स्ट डे मैं इसको निकाल रहा हूँ। तो करीब दस घंटे के बाद मैं निकाल रहा हूँ इसको। अब इसको चाकू से कट करेंगे। तो यहाँ पे मैंने पीसेस में कट करना स्टार्ट कर दिया। तो आप जो भी पीसेस के चाहते हैं, कोई भी शेप या पीसेस में आप कट करना चाहते हो तो उस उस हिसाब से आप इसको काट सकते हो। मैं नॉर्मल साइज़ में काट रहा हूँ, जो अब burfi के साइज़ होता है उस हिसाब से मैं काट रहा हूँ यहाँ पे, क्योंकि इसको पैक करके बेचना होता है हमें। तो ये देखिए बिल्कुल रेडी है।
सो गाइस, आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट में जरूर बताइए, और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिए ताकि आपको आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहे। और मैं रोज़ ऐसे नई वीडियोस डालता रहता हूँ, तो I hope कि आप सभी को मेरी वीडियोस अच्छी लग रही हो। तो कमेंट में ज़रूर बताइए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिए। Thank you so much video देखने के लिए, एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।